कर्णाल से सरोज जुड़ी है हमारे साथ स्वागत है सरोज जी जी नमस्कार जी नमस्कार क्या हो जाती है जिसे खारीश करते हैं अगदाने की उचलती है जी जो पित्ती है यह बहुत आसानी से ठीक हो सकती है भी एक आता है कलाउंजी का नमक हमारे किचन में कलाउंजी होती है इसे हम तोड़ते हैं तो अंदर सफेद निकलती है यह जो सफेदी है यह निकाल लेते हैं और उसको कहते हैं कलाउंजी का रसायन यह नमक कलाउंजी भी कहते है यह नमकी नहीं होती यह सो ग्राम ले लिजे हैं और और 100 ग्राम लेकर 500 ग्राम अलसी के साथ पाउडर बनाएं और आदा आदा चम्मच सुबह शाम पानी के साथ खाये करें फाइदा तो बहुत जल्दी होगा आपको इससे लेकिन आप इसे खतम कर लेना जो 600 ग्राम में ने बताया इसे खतम करके आप निश्चिंत हो जाए फिर जीवन में यह बीमारी वापस ना लोटे नेक्स्ट कॉल अलखनाव से मनोज शुकला जी स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार जी आदा अलो जी जी बताई यह मैं सुन रहा हूं बताई क्या सवाल है डाक्टर स्वाम हमारे कान में बहुत भारी पंड़ता है और एक कान में दाहिने कान में आवाज आती है शुकला साब कितनी उमर है कब से है यह रोग 42 स्वाल भर हो गया करें ठीक है अच्छा मेरी बात आप और मुझे देखें गौर से यह आपको एक्सरसाइज बता रहा हूं वह आप शुरू करें और पंदरा दिन तक करें ठीक है पंदरा दिन तक देखिए ऐसे करनी एक्सरसाइज यह कान इससे मिलाई है यह मौधा मौधा नहीं उठना चाहिए आपका ऐसे यह आप रोजाना तीन मिनट करें तीन मिनट एक साथ नहीं कर सकते तो एक एक मिनट करके तीन मिनट करें ठीक है और ऐसे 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 ये भी तीन मिनट करना है और पंदरा दिन करना है ठीक है पंदरा दिन में आपको इतना फाइदा होगा कि आप समझ सकते हैं कि आप खुद बगहर दवा के भी फाइदा हो सकता है वैसे तो बगहर दवा के फाइदा हो जाना चाहिए और अगर पिर भी आपको लगए कि कम फाइदा है या कोई घरे लिए उसका चाहिए आपको तो कैपसूल टी केर टी फोट टाइगर रोज आना एक बार या दो बार नाचते और खाने के बाद लिया करें पंदरा दिन तक एक्सरसाइज करते रहें वजन बिल्कुल ना उठाएं बहुत मेहनत ना करें और यह अच्छा इलाज है अगर आपने पंदरा दिन किया तो आपको बहुत फाइदा मुम्किन है पंजाब से नेक्स्ट कॉलर परवीन स्वागत है आपका हांजी नमश्कार मटाजी मेरे को पहले लिपनों में और कमर में बढ़ पार है कि अपसी को थोड़ा सा बढ़ का में अपसी तो ना पैर पैर बाहने बाहनेते हैं और वह जाते हैं पट्टी जाए गरम वपन अनी वह आप ऑपना ती और उन्होंने को का तन बोला है कि आधि तुपनी का विप और यूदी आज़े वह मेरा सुपिनी में फ़ड़ा निस आया है तो इसके लिए नेशी आप से मैं प्रीष में जाते हूं पीजे क्या बताई निया इनके पैरों में सुजन बहुत जादा है और डॉक्टर्स ने कहा है कि एक बर आप किड्नी की जाच करा लिजिए किड्नी की जाच तो अगर सुजन आये पैरों के साथ मूपर भी मूपर भी सुजन अगर आती है तो किड्नी की जाच होनी चाहिए अकसर ये रोग होता है हमारी किड्नी की गंदगी जिसे के जलिए नाइन कहते है उसके बढ़ने से और आप करा लें तो बहुत अच्छा है अगर कराना टेस्ट बहुत अच्छा होता है और साल में एक दो बार हमें अपना बाडी टेस्ट कराना चाहिए पूरा फुल बाडी टेस्ट ठीक है और इसके लिए मैं दवा भी बता देता हूँ, एक आता है गौन सिया, सुबा शाम आधा आधा गिराम ले, असली ले, नकली बहुत मिलता है, जायके में कड़वा, और देखने में ब्राउन कलर का, लेकिन इसे गौन सिया कहते हैं, यानि काला गौन, आधा आधा गिराम आप खा आधाए नमस्कार, आप थोड़ा सा तेज अवाज में बात कर लीजिये, आपके आवास बहुत कम आरी है? ज़िज आमार्ण आधा गिराम आधा, जी नमस्कार दशाँ? जी यादाव मैंने ना आपके अभी यह कैपसुल मंगवाई है इसनों के लिए तो मेरे गुष्टने बहुत करकर करते हैं उससे वैसे ना वो मैंने लिए अभी पहुंचे हैं लिए पास ना वो कैसे लिए ठीक एक सुबह नाश्टे के बाद इस्तिमाल करें एक कैपसुल बगए चर्बी के दूस से या पानी से और शुगर नहीं है तो कभी जूस से भी ले सकते हैं कभी दूस कभी पानी कभी जूस तो इस सुबह नाश्टे के बाद और रात को खाने के बाद दो ये वक्त लें और पांच दिन सबर करें पांच दिन बाद कुछ रिजल्ट आता है और एक महीने में आपको इतमिनान आ जाता है एक महीने पूरा फाइदा हुजाये तो दो तीन महीने आप खाएं तो आपको बहुत मुद्दत के लिए फाइदा होना मुम किन आई यह स्वा pasture से स्वागत है आपका रेखा जी स्वागत है आपका जी बौलिया मेरे पेर में डाक्टर ने गेब बताया है, ग्रीस कम बताया है, तो उसके लिए क्या करूँ मेडम जी? आपकी एज कितनी है? मेरी 53 है मेरा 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 ठीक है ग्रीस कभी कम नहीं होता, ये खुद्रत की पैकिंग है, कोई मोटर साइकल का कार्बूरेटर नहीं है, ग्रीस खतम हो गई ये जल गई ये ग्रीस कभी खतम नहीं होता, और गेब कभी नहीं आता ऐसा मेरा अनुभाव है, आप को मेरा अनुभाव देखना है तो, कैपसूल टी केर, टी फोर्ट टाइगर, कैपसूल टी केर, सुबा शाम लेना शुरू करें, और कुछ दिन वज़न नहीं उठाएं, और वेस्टन ट्वालेट ऐसे, कुर्सी वाला जो ट्वालेट है, उसक के साथ मेरा अनुभाव है, कि आप देखिए, यह अगर लेंगे, तो पांच से दस दिन में फाइदा शुरू होना चाहिए, आपको इतना सयम है, तो आप शुरू करें, कैपसूल टी केर, सुबा नाश्टे के बाद, रात तो खाने के बाद, बगएर चर्बी के दूस से, शुगर नहीं है, तो जूस से, गरीब हैं, तो पानी से भी काम करता है, एक महीने दवा लें, अगर पूरा भी फाइदा हो जाए, तो दो-तीन महीने तक लेना, ताकि आपके घुटने की पूरी रिपेर हो सके, मुंबाए से, राच कुमार संतोरसी जी, स्वागत है आपका लगे गजा सुटूरी से लबी बात करनी है मैं नमशकार करता है आपको नमें आपको मुझा आप डूरा गाम देखता हूं चाहे तकलीब हो यहां नहीं हूं मैं एकल मग घर में देखते हैं सब लोग अच्छा अधने वाद भाव बहुत इस तरीके साहँ बात करते हैं बहु सी उस्टा गाम कर रहे हैं जो आप बबाद नसके बदाते हैं बहुत अच्छा राक्ता है इसे देख गारें जर्दर नावाजी का बहुत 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 शड़ा है बताइए क्या और सेवा है मेरे लिए मेरे इन्हें गुटने से यह अन्य जाती है पुरी गुटने से एक नस युनानी में है देखिए कैपसूल टी केर या तो लें सुबा शाम और वेस्टन टॉयलेट होगा आपके घर में उसका उप्योग करें पराने लोग वेस्टन टॉयलेट का उप्योग नहीं करते थोड़ा बचते हैं देखिए नई सब्विता के साथ हमें ढ़लना सरूरी है त तो आपको फाइदा जरूर पहुंचाएगा एक महीने में फाइदा हो जाए तो तीन चार महीने आप लगातार दावाले और होसला अवजाई के लिए आपका बहुत शुक्रिया जर्रा नवाजी के लिए बहुत धन्यवाद सलामत रहिए आईए बात करते हैं नेक्स्ट करते हैं पाइज क्या है आपकी आपकी पच्पन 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 ठीके देवी जी रुखिये मैं एक इलाज बताता हूं बलके एक फीजियो थेरपी कहते हैं इसे यानी कस्रत यानी exercise तो ये आप रोजाना करें जैसे मैं आपको बता रहा हैं आप गार से देखिए ऐसे बलके सीधा बैटे हैं और ये कान इससे मिलाने कोश्च करें ठीक है ये रोजाना आपको तीन मिनट करनी है ठीक है एक साथ तो नहीं कर सकते मैं भी नहीं कर सकता तो अदाधा मिन्निट करके, एक मिन्निट करके, तीन मिनिट करनी है, ठीक है? और एक एक्सेसाइज है, ये ठोड़ी यहां से फिकड़िये, पूरी मोड़ी जीए इसे, पूरी तरह, äh यहां तक आ जाती है, जब यहां आने लगेगी, तो आप ठीक हो जाएंगे और तीन मिनट ये तीन मिनट वो एकसरसाइज वजन वगएरा मत उठाय करिए जादा और दस दिन में एक अच्छा रिजल्ट आएगा आपको फाइदा शुरू हो जाएगा और वैसे तो इसी से फाइदा हो जाना चाहिए लेकिन अफारा वगएरा आपके है और गैस वगएरा है तो उसके लिए साउफ आमला मेथी दो दो सो ग्राम लें साउफ आमला मेथी दो दो सो ग्राम और एक आता है नमक जैतून रसाइन जैतून भी कहते हैं जैतून का रसाइन ये सो ग्राम लेकर इस में मिला दिए जो मैंने मैटेरियल बताया है पाउडर बनाई और आधा अधा चंब दो तीन टाइम भी खा सकते हैं खाने से पहले तो आपका ये पेट का भी मसला हल होना मुम्किन लखनाव से हिमांशु जुड़ गए है स्वागत है आपका हिमांशु जी नमस्कार बढ मैं प्राबलम होती है रखता है अच्छा उमर कितनी है आपकी उमर माई है पिस्टी है ठीक है तो दीकि बड़ा अच्छा नस्का है बलके दो चीज़े बताऊंगा जो आपको आसानी से मिल जाए वो इस्तमाल करें और ऐसे रोगी ठीक हो जाते हैं मेरे अनुभव के अनु इसको आप असली लेना है नकली भी बहुत मिलता है गौन सिया अगर सो गराम भी मिल गया तो समझ लेज़े आपके रोग के लिए काफी होगा अद़ गराम सुबा अद़ गराम शाम खाएं नाच्टे के बाद और रातों खाने के बाद बगएर चर्बी के दूस से जूस से या पानी से जिससे भी खाएंगे फाइदा आपको मुम्किन है ये असली लेना नकली बहुत मिलता है जायके में कड़वा देखने में ब्राउन कलर होता है लेकिन इसको गौन सिया या काला गौन कहते है नकली मतले ना अगर नहीं मिला है तो आप कैपसुल टी किया टी पाँच या दस दिन में थोड़ा थोड़ा फाइदा शुरू होता है और अपना खूब ख्यार लखें मुझे उम्मीद है आपको फाइदा मुम्किन है अगले कॉलर जुड़ी है करनाल से सरोध जी स्वागत है आपका नमस्कार मैंडम नमस्कार मैं मेरी मम्मी है मनलब उन कि अब सब्सक्राइब दोड़ साल हो गया उनकी जैसे टांग उता दिलकुर जैसे जूड़ उती गया तेन बहुत होती है बहुत रोते हैं वो उमर पे 75 साल है जी और दिखिए आपकी मम्मी के लिए आप लिख लीजे गौन सियाह कहीं असली मिल जाए नकली बहुत मिलता है कलवा होता है बहुत जैके में और यह सो ग्राम भी अगर असली मिल गया तो अधा अधा ग्राम सुबह शाम खिलाएं और यह जो होता है न वैस्टन टॉयलेट आ आप बहुत प्रेम करते हैं न अपनी मम्मी को तो उनके लिए लगवा दे हैं वो अपनी जुरुत वैस्टन टॉयलेट पर पूरी किया करें यह नहीं होगा तो बार बार वो होता रहेगा तकलीफ दवा उनको अच्छा करेगी और आप उने पिर यह जो दूसरा टॉयलेट होता है वो से फिर खराब कर देता है यह कैप्सुल टी केर टी फो टाइगर कैप्सुल टी केर सुबा शाम देना शुरू करें आपकी मम्मी को फाइदा मुम्किन है पटना से कॉलर है हमीम अंसारी स्वागत है आपका पीट में दर्द और कमजोरी कब से हैं यह तकलीफ जी पर देर महिना जो कई जो पर वाइट की जो पर वाइट की तो पर आप तेलसन में आ गएटी आप जामिल खाना पर नहीं चोड़ देती तो चलते हो क्या है एज क्या है वोई करें पटीस अ थाइट बरस जी पेट की जाँच करा लें आप सौनोग्राफी करा लें और कभी कभी हमें पत्री हो जाती है तो उससे पेट में देर्द होता है पिर वो कमर की तरफ चला जाता है कभी उल्टी आती है तो किड्नी की और पेट की बलके पूरे अब्डोमन की स्वनोग्राफिक करा लें तो सही पता चलेगा अभी शुरू हुआ है लेकिन क्योंकि आपने फोन किया है तो मैं दवा भी बता देता हूँ देखिए सौफ धनिया मेती छिवर बना लें बराबर वजन में लेकर और क्यूट्य सुवाएं अशुट्वाज यह कांच पानी इस पाहँ पाम बिलाएं तो हो सकता है ऐनको फाइदा हो जाए लेकिन जाँन काराने में कोई बुरा ही है Just जरूर करा हैं ताके हमें भी पता चल सके और जाँच में जो आए तो आप हमें शेयर करें ताके हम कोई सटीक इलाज भी बता सके अगली कॉलर है सुमंजवी हमारे साथ स्वागत है आपका हालो हान जी बोलिए कितने समय से है आपकी एच क्या है अच्छा साथ जी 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 दिखिए मैं आपकी बात सुनकर ये अंदाजा लगा रहा हूं कि आपकी घर में वेस्टन टॉयलेट जरूर होगा ऐसा मेरा अंदाजा है पता चल जाता है अंदाजे से लेंगवेज से और फिर भी अगर मेरा अंदाजा गलत हो तो वेस्टन टॉयलेट जरूर लगवा है तब ही आप ठीक हो सकते हैं यानि ये कुर्सी वाला बात्रूम पढ़े लिखे हैं आप और जरूर होना चाहिए आपकी घर में वैसे मेरे अंदाजे में अच्छा देखिए दस साल आपने क्या इलाज ने किया होगा और मुझे आपसे दो चार महीने चाहिए युनानी के लिए क्योंकि युनानी रोज जरा सा फाइदा पहुचाती है युनानी में दो चीज़े हैं जो आपको आसान से मिल जाए और असली मिल जाए वो ले लिजए गौन सिया एक काले गौन को कहते है गौन सिया नकली बहुत मिलता है कड़वा बहुत होता है बसूरस सा होता है कैसी कोई दवा नी देखी एक रो मैटेरियल है साबुत लें पिसावा किसी से ना लें और उसको पौडर बना लें सो दो सो गिराम मिल गया तो आपके रोग के लिए काफी है गौन सिया आदा गिराम सुबा आदा गिराम शाम पानी से बगएर चरबी के दूस से शुगर न पायदा हो जाए तो तीन चार बहीने खाना ताकि ये रोग वापस न लोड सके